पंजाब के जिलारोपड के गाउन लठेरी के रहने वाले मनप्रीज सिंग का भैसा सनी मुर्दा नसल में ऐसी क्रांती लाएगा कि उससे पैदा होने वाले कट्टे कट्डियों की चमक दमक देखने लाएग होगी कह सकते हैं कि इसके दम पर पशुपालक दिन दुगनी राज चोगनी तरक्की करेंगे सनी का सीमन गुरंगदे वेटर्नी और एंडिमर्स साइंस से यूनिवर्स्टी लोध्याना की और से तैयर किया गया है हाथ के उनको आर सी क्या आप भी जब कभी इसे दोखोगे तो बहुत देखती रह जाओगे जब यह मुँ उठाकर घर की साड़े 6 फूट उची दिवार से बाहर ताकता है तो शुद्र मुद्र का इसास कराता है जब सनी एक साल का था तो महनपीद इसे हर्याना के जिला जीन्द के गाउं बीवीपुर के पशुपालक जस्वीर सिंग से डेट लाख रुपे में खरीद कर लाया था यह हर्याना के बहतर 852 HLDV नामक TK की पैदाश है महनपीद ने इसे बड़े चाओ और लगन से पाला है इसके लिए अलग से बाड़ा तैयार किया गया है जब यह मजबूत पैपों से गिरे से बाड़े की मिट्री को रौनता है तो लोग भी रौमांचे दो उठते है यह एक खांदानी भैसा है इसके माबाप राश्ट्री विजेता रहे है उनकी तरज़िप पर यह भी दोधानत मुकावलों में ठेरों इनाम बटोर कर लाता है इसकी माँ मोहनी की तो बात ही न पूछो यह एक ही प्रतियुक्ता के दरण सुन्दर्ता का मुकावला भी जीतती है और दूद्धोन का मुकावला भी जीतती है 24 किलो और रुजाना के हिसाफ से दूद निकालती है मोहनी इस बात में कोई दोराय नहीं है कि मोहनी ने इनाम जीत जीत कर अपने माली का घर बर रखा है इसकी नानी लक्षमी जीवन के दो दशक पूरे कर चुकी है दूद देती है 20-21 किलो रुजाना के हिसाफ से जी पंज़ याठासी लीटर दा उदा सुगे दा रुकाड़ा जो HLDB हरे आना गॉर्मिंट तो है चे यू सारी उनिवस्टी सेक्टर तिन तो रुकाडिंग होई या पूरे साल दी जी ते उदे रुकाड़िंग ची दा पंज़ यार पूरे सुगे दा पंज़ याठासी लीटर दुद है गया जी ते जेडी जेडी इदी माँ दी माँ जी नानिया इदी ओ एस्टेम सोड में स्तार में सुगे आ जी मजबूत कद काड़ वाले सनी की आयू 32 मेने की है कद पंज़ फूर चार इंच है जब इसकी लंबाई नौ फूर से उपर ही बनती है इदा बजन लगपाग आठ सावाट कौंटल दे करीब है जी काड़ है गया जी दा पंज़ फूर पंज़ इंच लंबाई हैगी या जी बिना पूँच तो 9 फूट जेविद पूँच लोने या जी ता 12 फूट है जी शकर सुरज से ये बिलकुल अपनी मा मोहनी पर गया है वैसा ही चेरा वैसे ही सिंग खोर पूँच और तो और इसका उटना बैठना सब कुछ मोहनी जे सही है अक्सर देखा जाता है कि जब कोई पहलवान जीतता है तो उसे उसके अखाड़े के नाम से पुकारा जाता है इसी तरह सनी ने भी अपने मालिक मनपीद का नाम बहुत मशूर कर रखा है गाउं गाउं में सजने वाले दंगलों में योगे शुर्दत और शुशील कुमार जैसे पहलवानों का नाम बड़ी अदों से लिया जाता है उसी तरह पंजाव और हर्याना में सजने वाले पशुमेलों में सनी के नाम पर चर्चाखो सुनाई देती है इस बात को लेकर मनपीज सिंग बहुत खोश है कि सनी गुरवासू लुद्याना की करसौटी पर बिल्कुल खरा उतरा है सीमन तयार होकर आ चुका है जो की 300 रुपए के हिसाब से बिक वी रहा है खरीदारों का कोई हिसाब नहीं है इससे मनपीज सिंग की आमदन में उमीज से अधिक बड़ उत्तरी हुई है कहता है कि सहाय के धंदे के रूप में ये भैसा, सनी, किसान की आमदन को दुगना करने की बात पर मौर लगा रहा है इदा जड़ा सीमना जी गड़वासू ने त्यार कीता है जी दा सीमन अवेलेबला जी आश्टाम कर दो दूपना कर दो दो आवेलेबला जी आश्टाम